नमस्कार दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि कोई भी शुपकाम के शुरुआत करने के लिए घर से निकलने से पहले ही कोई न कोई मुश्किल आ जाती है या फिर काम बनते बनते ही पिगड़ जाता है जिस कारण से व्यक्ति को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए जोतिश शास्त्र में बताये गए कुछ ऐसे उपाये बताएंगे जो आपको घड से निकलने से पहले करने हैं इन उपायों को करते ही आपके सभी काम बनने लगेंगे तो आईए जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं सुमवार के दिन की सुमवार का दिन भोलेनाज जी को प्रसंद करने का दिन होता है अगर आप सुमवार के दिन कोई शुपकार्य करने जा रहे हैं तो घड से निकलते समय शीशा जरूर देख कर निकलें ऐसा करने से आपका कार्य जरूर पूरा होगा लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रखें कि सीशा तूटा हुआ ना हो इसके अलावत सुमवार के दिन शिवलिंग का दूद मिले जल से अबिश्वेक करें इससे आपको हर काम में सफलता मिलेगी आगे बात करते हैं मंगलवार की सभी ने ये कहते तो सुना ही होगा कि कोई भी अच्छे काम के शुरूरात पहले मीठी चीज से ही करने चाहिए ऐसे में मंगलवार के दिन कोई भी सुपकार्य के लिए घड से निकलने से पहले हनुमान जी का अशिरवाद लेकर गुड़ खाकर निकलें जोतिश के अनुसार इस दिन गुड़ खाकर निकलने से आपका दिन खुशनुमा बना रहता है और इसके साथ ही आप कभी भी खाली हाथ वापस नहीं लोटते अब बात करते हैं बुधुवार की बुधुवार का दिन गणेश जुका होता है कोई भी शुपकारे करने से पहले भगवान गणेश को इस्तुती की जाती है तो ऐसे में अगर आप बुधुवार के दिन कोई भी नए काम की शुरुवात करने जा रहे हैं तो घड से निकलते समय धन्या के पत्ते चबा कर निकले ऐसा करने से आपको हर काम में सफलता मिलेगी तो वहीं गुरुवार का दिन भगवान विष्णु की उपासना का दिन होता है और उन्हें प्रसंद करके सभी बिगड़े काम बनने लगते हैं ऐसे में गुरुवार के दिन घड से निकलने से पहले पीले रंग के कपड़े पहन कर निकले इसके अलावा अपने साथ थोड़ा सा गुड चना रख ले और रास्ते में किसी गाय को खिला दे इस उपाय को करने से हर भिगड़ा हुआ काम बनने लगता है बताते चलें कि अगर आप शुकरवार के दिन कोई परिक्षा या इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो सबसे पहले मा लक्षमी वा मा सरस्वती का अशिरवात लेकर दही में थोड़ी से चीनी और साफ तुलसी के पत्या मिलाकर उसे खाकर घर से निकलें इसका आपको बेहद ही शुब परिणाम मिलेगा ये तो बात होगी शुकरवार की अब बात करते हैं शनिवार के दिन की शनिवार के दिन अगर आप कोई भी शुब काम या नया कार्य करने जा रहे हैं तो घर से निकलने से पहले अद्रक खाकर निकले इससे सारी बाधाएं दूर होंगी इसके अलावा शनिवार के दिन इस्तान करने के बाद हाथ और पैर के नाखून में सरसों का तेल लगा कर निकलने से सारी अर्चने दूर होती हैं और हर काम में सफलता मिलती है आखिर में बात करते हैं रविवार की रविवार के दिन सूर्य देव को जलर्पित करके घड से निकलने से पहले पान खाकर अवश्य निकलें ऐसा करने से आप जो भी कारे करने जा रहे हैं उसमें सफलता अवश्य मिलेगी इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद